हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग कि आपके साथ भी ऐसा होता है कि जब अपले स्टोर से कोई अप्लिकेशन इंस्टॉल कर रहे होते हो तो इसमें बार-बार पैंडिंग लिखावा आता है अगर ऐसा कुछ आपके साथ होता है तो आपको यह वीडियो एंड तक देखना है क्योंकि मैं इसमें बताने वाली हुद कि आपको क्या ट्रिक्स फॉल्लो करने हैं जिससे आपको आपर पैंडिंग लिखावा ना आया और आप जो भी आप इंस्टॉल करें फटा फट इंस्टॉल हो जाए सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स ढूंलोड करना है, तो सबसे पहले यह इंशुॉर करना है, कि आपके फोन में इसपेस है या नहीं, अगर आपके फोन में सपेस होगा, तो आप 돌아मोर है, अपने memory को फील करना है, उसके बाद आपको यह व्यायाप कर सकते हैं, जो दूसरा आपको method है उसमें क्या करना है आपको जो play store आपका है shortcut है जो play store का आपको उहाँ पर press करना है थोड़ी सकीन के लिए उपर app info आएगा आपको आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको जाना है फोर्स स्टॉप में क्लिक करना है नीचे आ रहा है फोर्स स्टॉप आपको हाँ पर क्लिक करना है और ओके कर देना है उसके बाद आपको क्लियर डेटा में क्लिक करना है और क्लियर कैशिम में क्लिक करना है अब आप दुबार से अपना फ्रेस टोर उपन करें और कोई भी आप डाउनलोड करें जैसे मैंने अप डाउनलोड करती हूँ मैं इस में स्टॉल करती हूँ देखें दुबार चलने लगेगा, डाउनलोड होने लग गया है I hope friends आपको इस वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे और वीडियो को लाइक जरूर करे Thank you so much